नमस्कार, फिर paisa bolta hai मैं आपका स्वागत है। इस फरवरी के अंतिम हफ्ते मैं दुबई में हूँगा। जो मुझे दुबई में मिलना चाहें ट्वेंटी फोर्थ और ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फरवरी में मैं दुबई में इवेंट करने वाला हूँ। जो भी दुबई, अबू धाबी, शारजा और अन्य एमिरेट्स में हैं और मुझे मिलना चाहते हैं वो मुझे मिल सकते हैं। नीचे एक WhatsApp नंबर है, ईमेल है और एक गूगल फॉर्म है, उसको इस्तेमाल कीजिए मैं और फिल इन कीजिए, मेरे टीम आपसे संपर्क करेगा। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।
नमस्कार, फिर paisa bolta hai में आपका स्वागत है। मैं Anand Srinivasan. आज मार्केट पहले ऊपर खुला था, लेकिन आरबीआई की मीटिंग हुई। आरबीआई की मीटिंग के बाद लगातार मार्केट नीचे आई। 185 पॉइंट्स निफ्टी डाउन है, सात सौ पॉइंट के ऊपर से सेंसेक्स डाउन है। प्राइवेट बैंक्स और बैंक निफ्टी ही बहुत बड़ा नुकसान में है। थोड़ा बहुत पब्लिक सेक्टर बैंक्स में रैली है, लेकिन वो रैली में भी सेल्स होगा। आज सबसे बड़ा खबर ये है कि आरबीआई पॉलिसी में ये उन्होंने ये स्वीकार कर ली कि मुद्रास्फीति में इस साल में काबू नहीं पा पाएंगे। इस साल साढ़े पाँच परसेंट ही इन्फ्लेशन रहेगी। सो इन्फ्लेशन कम होने का कोई गुंजाइश नहीं है। इन्फ्लेशन कम होगी तो अगले साल देखा जाएगा। तो जो मुश्किलात हैं आपकी, जो इन्फ्लेशन के कारण, मुद्रास्फीति के कारण, जो दामों के कारण, वो कंटिन्यू होगी। यही न्यूज़ है आरबीआई का। एंड इसी कारण आरबीआई ने कोई छूट नहीं दी अपनी मॉनेटरी पॉलिसी में, टाइट ही रखा और लिक्विडिटी को भी टाइट रखा। इसके कारण मा-, मार्केट में पैसा लेना बहुत मुश्किल होगा और इसी कारण बैंक का जो कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट्स वो ऊपर जाएगा और मार्केट में टाइटनेस आएगी और इसी कारण मार्केट ने आज इतना गिरावट आया है। दूसरा, आज सुबह मार्केट के पहले ही, पहले ओपन होते हुए साउथ इंडियन बैंक लगभग सात परसेंट ऊपर उठी, थर्टी नाइन पॉइंट फाइव रुपीज़। हम लगातार हमने इसको कंसिडर करने के लिए आपको बोला, आपने चाय पानी के तरफ कंसिडर, उसको कंसिडर किया, पाँच रुपया से कंसिडर कर रहे हैं, सत्रह रुपया बीस रुपया तक कंसिडर किया है, अभी लगभग चालीस रुपया तक पहुंच गया है। अभी तक कोई न्यूज़ नहीं आया है राइट्स इश्यू के बारे में। जब राइट्स इश्यू आएगी तब, तब हम इसके बात करेंगे। ओवरऑल क्या हो रहा है कि मार्केट में प्रेशर ज़्यादा है और मार्केट नीचे गिर रही है। प्राइवेट सेक्टर बैंक्स प्रॉब्लम में है, आईटी की रिजल्ट्स ठीक नहीं है और ये सभी तीसरा बात ये है कि एफएमसीजी भी प्रेशर में है। सिर्फ फार्मा कंपनीज का रिजल्ट्स बहुत अच्छा था। कल अगर आपने मेरे सिस्टर चैनल देखे तो आपको पता होगा कि ब्रिटानिया की प्रॉफिट्स भी बहुत ख़राब थी, चालीस परसेंट नीचे आई, रेवेन्यू एक परसेंट गई, ऊपर आई। तो कैसा हुआ कि जो प्राइस राइसेस उन्होंने ली उससे रेवेन्यू ऊपर गई, लेकिन क्वांटिटी कम थी, सो क्वांटिटी ऑफ सेल्स कम थी और इनपुट कॉस्ट बहुत ज़्यादा थी, इसके कारण प्रॉफिट्स कम हुए। यूनिलीवर का प्रॉफिट्स भी अच्छा नहीं था। आज नेस्ले का प्रॉफिट्स आया वो चार परसेंट ऊपर है, बहुत अच्छा नहीं है। टाटा कंज्यूमर का रिजल्ट्स आया सत्रह परसेंट प्रॉफिट्स कम थी, ये भी अच्छी बात नहीं है। तो टाटा कंज्यूमर, नेस्ले और हिंदुस्तान लीवर का रिजल्ट्स को देखते हुए, आईटीसी का रिजल्ट्स देखते हुए हमको ये क्लियर इंडिकेशन मिल रहा है कि अभी एफएमसीजी सेक्टर में इंडिया में कोई रिकवरी नहीं है, मैं रिकवरी की पॉसिबिलिटी भी नहीं है। दाम लगातार ऊपर जा रही हैं, लोगों हायर दाम ऊपर प्राइसेस इंक्रीज होने से लोग कम खरीद रहे हैं या अपने आप को ब्रांड डाउनग्रेड कर रहे हैं। ब्रांडेड ग्रॉसरीज, ब्रांडेड ईटेबल्स का, कंज्यूमर गुड्स का सेल्स कम होता जा रहा है। इसके कारण सारे एफएमसीजी स्टॉक्स प्रेशर में होंगे। अगर आपको कंसिडर करना है तो आप यूनिलीवर भारत के बाहर कंसिडर कर से करते हैं, कर सकते हो, नेस्ले को बाहर कर सकते हो, कंसिडर कर सकते हो। इस क्वार्टर में टाटा कंज्यूमर और स्टारबक्स ने बाईस नई कॉफ़ी शॉप्स खोले हैं, 392 स्टॉक स्टोर्स नए खुले हैं। तो उनका एक्सपेंशन चलता ऊपर जाता रहता है, ऊपर इनका एक्सपेंशन जा रहा है एज पर प्लान और मोर स्टोर्स खुलेंगे। और टाटा कॉफ़ी का मर्जर टाटा कंज्यूमर से हो रहा है। तो टाटा कंज्यूमर का सेल्स अभी कम है, लेकिन वो चाइनीज सीक्रेट्स ब्रांड उनसे मिलने से उसका सेल्स आने वाले क्वार्टर्स में इम्प्रूव होंगे। लेकिन ये एक्विजिशन की सेल बात हो रही है, क्या ऑर्गेनिकली भी सेल्स ग्रो हो रहा है, हमको देखना पड़ेगा। अगर हम भारतीय कंपनी के बारे हैं, सिर्फ हम आईटीसी को कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि उनके पास positive cash flow cigarette sales होता है और इसी कारण वो इन्वेस्ट कर सकते हैं एफएमसीजी प्रोडक्ट को एक्सपेंड करने के लिए।
तो अगर आप कंसिडर कर रहे हो एफ एम सी जी स्टॉक्स में सिर्फ आई टी सी को कंसिडर कर सकते हो। टाटा स्टील ने अनाउंस कर दी कि उन्होंने अपने नौ कंपनियों में से पांच कंपनियों को अपने आप मर्ज कर दिया। हमने टाटा टाटा मेटालिक्स और टाटा लॉन्ग प्रोडक्ट्स में आपको बताया कि एक आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी हो गया होती, वो आज क्लोज हो गया और थोड़ी देर देर बाद आपके टाटा मेटालिक शेयर जाके टाटा स्टील शेयर मिलेगा आपको। तो टाटा मेटा टाटा स्टील का दाम ऊपर गया है, ये एक सौ पैंतालीस रुपया में है, वो फिफ्टी टू वीक हाई के आसपास है। हमने जब कंसिडर किया सो वो ये आठ सौ अस्सी रुपया था, क्योंकि अभी टेन रुपी शेयर को छः महीने पहले उन्होंने ये वन रुपी शेयर में बदला। One is to ten, that is एक शेयर दस शेयर हो गया, तो आपका दाम भी अस्सी में आ गया होगा, अस्सी या पिचासी रुपया। और अभी एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस में ट्रेड हो रहा है, लगभग फिफ्टी परसेंट रिटर्न मिल चुकी है। तो आज आपका दिमागी संतुलन अच्छा होगा, क्योंकि जो भी स्टॉक्स हमने इन्वेस्ट किया है उसमें आपका रिजल्ट्स बहुत अच्छा रहा। तो आपके पास लिस्ट है कंसिडरेशन के लिए, आप आज भी कंसिडर करें। इंटरनेशनल मार्केट में न्यूज़ है कि बहुत सारे स्टॉक्स ऊपर गए। कल overall यूएस मार्केट्स पॉजिटिव क्लोज हुई। A R M soft A R M holdings जो चिप डिज़ाइन कंपनी है उनका रिजल्ट बहुत बेहतरीन था। इसके लिए सॉफ्ट इसी कारण soft bank owner soft bank की I R M holdings की ओनर है, तो उसमें प्राइस में भी बम्प अप हुई। जापानी स्टॉक्स ऊपर है, जिन स्टॉकों को जापान में हमने कंसिडर करने के लिए आपसे कहा, आपने भी कंसिडर किया, इससे आपका बहुत बड़ा लाभ मिल चुका है। तो जापानी स्टॉक्स अच्छे हैं और अमेरिका में भी बैंक्स में कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। न्यूयॉर्क कम्युनिटी बैंक ने अब फिर अपना रियल कमर्शियल रियल एस्टेट लॉसेस के कारण बैंक्रप्सी की ओर बढ़ रही है। जर्मन डॉइश बैंक और एक जापानीज बैंक भी मुश्किलात में है। ये सब अमेरिकन कमर्शियल रियल एस्टेट के कारण मुश्किलात में है और मुश्किल तो बढ़ेगी ही। अमेरिका में कोई इंटरेस्ट रेट कट अभी नहीं होगी और इंटरेस्ट रेट रेट कट के बारे में मार्च के बारे में बात ही वो बताएंगे। अगर तीन जैसे वैसे जरन पर ने आपको इन्फॉर्मेशन दिया, तीन बार वो रेट काटते हैं, फिर भी 5.25 to 5.5 will become 4.5 to 4.75 और रियल एस्टेट में स्पेशली कमर्शियल रियल एस्टेट में बहुत ज़्यादा प्रेशर आएगी। यूएस स्टॉक्स में अच्छे ऐसे बैंक्स हैं जिसको बुक जो बिन बुक वैल्यू के नीचे ट्रेड हो रहे हैं, आप इनको कंसिडर कर सकते हो। इंटेल का एक केस हार गया है वो जर्मनी में पेटेंट इन्फ्रिंजमेंट का, और इंटेल का दावा है कि वो कोर्ट में अपील करेंगे, लेकिन वो उतना सेल्स में उतना बड़ा इम्पैक्ट नहीं होगा। लेकिन इंटेल स्टॉक करेक्ट कर सकती है, लेकिन जिस प्राइस ने हमसे कंसिडर किया उधर से बहुत ऊपर है, तो हमारे ऊपर इस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। तो अमेरिकन मार्केट भी है, है जापानीज मार्केट्स भी ऊपर है, जहाँ से हमने खरीदना कंसिडर करना शुरू किया। भारत में आज प्रेशर है, कुछ आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगा, आप अपॉर्चुनिटी मिला तो आप इसको कंसिडर करें। कॉस्को की जो कॉस्को जो मगर का फेवरेट कंपनी था, जो आज मंगर की फैमिली होल्डिंग में सबसे बड़ा होल्डिंग है बर्कशायर के बाद, उस कंपनी को का जो सीईओ जो पिछले चालीस साल से हैं रिचर्ड गैलेंटी, जिसने 80 प्रेस कॉन्फ्रेंस अटेंड की है और सारे कॉन कॉल लिए हैं, वो कंपनी से रिटायर हो रहे हैं। इससे कंपनी को क्या असर, इससे कंपनी का क्या असर पड़ेगा उसे हमकर देखना ही नापना पड़ेगा। अभी बहुत एक्सपेंसिव है कॉस्को, क्या कॉस्को खरीदने लायक होगा इसके बारे हमको वेट करके वेट करने के बाद ही पता लगेगा। तो आज मार्केट नीचे है, आज लिस्ट आपके पास है, जो आप खरीदना चाहें आप खरीद, आप जो कंसिडर करना चाहते हैं आप कंसिडर कीजिए। आपने इस पॉडकास्ट को सुना, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ। अगर हो सके तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन दबाएं। हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्त और रिश्तेदार के पास भेजें और उनको देखने के आग्रह करें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।